एक आशिरवाद कोई विचार नहीं होता आशिरवाद कोई भावना भी नहीं होती आशिरवाद बस कुछ मात्रा में उर्जा होती है आशिरवाद अपने आप में न तो अच्छा होता है और नहीं बुरा तो आशिरवाद टैंक में भरे पेटरोल की तरह है अभी अभी एक प्रतिभागी मेरे पास आई जब मैं रुदराक्ष को आशिरवाद दे रहा था उन्होंने आकर मुझसे पूछा आशिरवाद क्या है आशिरवाद देते वक्त आपके विचार क्या होते है तो देखिए मैं कहूं या कोई और आपको all the best कहे वो कोई आशिरवाद नहीं होगा वो बसे के इच्छा होगी इच्छा बसे को मीध होती है उसे किसी चीज़ से प्रमानित नहीं किया गया होता आप अपने लिए कुछ अच्छा सोचते हैं या आप दूसरों के लिए कुछ अच्छा सोचते हैं वो बस एक अच्छा विचार होता है एक आशिरवाद कोई विचार नहीं होता आशिरवाद कोई भावना भी नहीं होती आशिरवाद कुछ मात्रा में उर्जा होती है अगर आप अगर आप खुद को इतना तरल बना लें कि आप एक पके हुए बर्तन जैसे नहों आप में वैसा ढिलापन हो तब आप उसका थोड़ा सा हिस्सा लेकर दे सकते हैं अगर आप एक अच्छे से पके हुए घड़े हैं तो आप उसमें से कुछ भी भार नहीं निकाल सकते क्योंकि वो एक सख्त रूप में है तो आशिरवाद न तो अच्छा होता है और नहीं बुरा ये बस कुछ ऐसी चीज है जो आपको गती देती है ये पेट्रोल की तरह है कार में गैस या पेट्रोल की तरह अरे आपकी गैस नहीं मैं पेट्रोल की बात कर रहा हूँ आप टैंक में पेट्रोल डाल दें तो आप चल पड़ेंगे पर अगर आप कार को धक्का दे कर चला रहे हैं तो आप जान जाएंगे कि आपका घर कितना दूर है बहुत बहुत दूर है ना आपके पास टैंक में पेट्रोल हो तो आप पलक जपकते ही पहुँच जाएंगे है ना मन्जिल कितनी भी दूर हो कोई मुश्किल नहीं तो आशिरवाद टैंक में भरे पेट्रोल की तरह होता है आशिर्वात कोई इच्छा नहीं होती, ये कोई विचार या कोई भावना नहीं होती ये अच्छा या बुरा नहीं होता, ये बस पेटरोल जैसा होता है अगर आपको एक चलती हुई गाड़ी चाहिए तो पर अगर आप उन लोगों में से हैं जिनहें खड़ी हुई गाड़ी पसंद है क्योंकि चलती हुई गाड़ी खतरनाक होती है, वो टकरा सकती है चलती हुई गाड़ी खतरनाक हो सकती है, है ना, खड़ी हुई गाड़ी हर हाल में ज्यादा सुरक्षित होती है आया ना तो कई लोगों ने खड़ी हुई गाड़ी में जीना चुन लिया है ऐसे में सुभा जाहिर है दोपहर बन जाती है और दोपहर शाम और शाम पका रात बन जाती है पत जड़ सर्दी में बदल जाता है, सर्दी वसंत में, वसंत गर्मी में और फिर पत जड़ ये काफी रोमान्चक होता है, पर अगर आप में थोड़ा पागलपन है, कि आप कुछ दूरी तै करने के लिए अपनी जान जोखिम में डालने को तयार हैं, आप चलती हुई कार चाहते हैं, एक चलती हुई कार है ना, खड़ी गाड़ी बहुत सुरक्षित गाड़ी होती है, सब बढ़िया होता है, आप उसमें आराम से रह सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, बस ये है कि आप कहीं जा नहीं सकते, बस इतना ही, अगर आपका इरादा कहीं न जाने का है, आप बस जीने के लिए एक सुरक्षित जगा चाहते हैं तो एक खड़ी हुई गाड़ी अच्छी जगा है, है ना? पर अब आप कहीं जाना चाहते हैं सडक पर पी कर चलाने वाले ड्राइवर्स भी हैं पर फिर भी आप कहीं जाना चाहते हैं अब आपको पेट्रोल चाहिए तो आशिरवाद पेट्रोल की तरह है ये बस कुछ मात्रा में उर्जा है नकी अच्छी काम ना है